गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम क्लास थ्री का एक नया चैप्टर पढ़ेंगे जिसका नाम है the rainbow Fairies. Fairies का मतलब होता है परियां। तो यहाँ पे देखो, आप सभी को पता है रेनबो का मतलब क्या है, इंद्रधनुष है। तो इंद्रधनुष का जो सात ठो कलर है, सात ठो कलर को यहाँ पे सात ठो परियों के रूप पे बताया गया है। तो यहाँ पे देखो, पढ़ना शुरू करते हैं। Two little clouds one summer's day went flying through the sky. They went so fast they bumped their heads and both began to cry. एक दिन का बात क्या हुआ है, दो ठो क्लाउड्स, वो एक समर डे था यानी कि गर्मी के दिन था, तो उस टाइम दो ठो क्लाउड्स आसमान के ऊंचाइयों पे उड़ते हुए जा रहे थे। वो दोनों बहुत तेज़ी से, बहुत फास्टली ट्रैवल कर रहे थे, मगर क्या हुआ, they bumped their heads and both began to cry, और दोनों का सिर आपस में टकरा जाता है। देखो यहाँ पे दोनों का सिर आपस में टकरा गया है, वैसे दोनों का सिर आपस में टकरा जाता है और दोनों रोना शुरू कर देते हैं। And both began to cry. Old father sun looked out and said, oh never mind my dears, I will send my little fairy folk to dry your falling tears. तो यहाँ पे सूरज बोलते हैं कि ओ never mind my dear, कोई घबराने का बात नहीं है। I will send my little fairies folk to dry your falling tears. मैं अभी मेरा एक परी जिसका नाम है फॉक, उसको मैं भेजूंगा धरती पे, और जो तुम्हारा आंसू गिर रहा है उसको वो जल्दी से सुखा देगा, उसको ड्राई कर देगा। One fairy came in violet, one fairy came in violet and one in indigo, in blue, green, yellow, orange and red, they made a pretty row. तो उसके बाद क्या हुआ, violet fairy, indigo fairy, blue colour की fairy, green, yellow, orange and red colour के फेरी सब वहाँ पे पहुँच जाते हैं, सात ठो कलर के फेरीज, और वो लोग एक रो पे खड़े हो जाते हैं। रो का मतलब एक सीधी लकीर पे खड़े हो जाते हैं। They wipe the clouds tear all away and then form out the sky upon a line in sunbeams made, then hung they are gone to dry. तो वो क्या करते हैं, वाइप कर देते हैं। क्लाउड्स का जो टीयर्स होता है, जो आंसू होता है बादल का, उसको वो लोग पोंछ लेते हैं और सूरज का रोशनी के साथ वो एक सीधा में खड़ा होके, एक लाइन पे, एक रो पे खड़ा होके वो जो सूरज का किरण से जो बादल का आंसू था उसको वो लोग ड्राई कर लेते हैं। तो स्टूडेंट्स चैप्टर में इतना ही था, छोटा सा चैप्टर है। कहाँ पे अगर डाउट्स है तो फिर मेरे से पूछ लेना। Okay, bye.